नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ निर्मला और स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज किचन में मैं बनाने जा रही हूँ एक हाई प्रोटीन सलाद जो मुंबई की स्ट्रीट पे मिलती है। मुंबई स्ट्रीट चाट के नाम से भी प्रसिद्ध है। वही चाट हम घर पर बनाएँगे जो बेहद कम सामान से तैयार होगी और ये हाई प्रोटीन सलाद है जो हेल्दी बहुत ज़्यादा है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? इस सलाद को बनाने के लिए हमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं होती और यह दूसरे सलाद से डिफरेंट है, लेकिन ये हेल्दी बहुत ज़्यादा है। तो इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत होगी काले चने। काला चना लगभग हर घर में मिल जाता है, तो इसी चने से हम सलाद बनाएँगे। तो मैंने एक कटोरी काले चने के लिए है, जिसे रात भर भिगो के रख दिया है और फिर इसका पानी निकाल कर एक दिन के लिए मैंने गीले कपड़े से ढक के रख दिया है। तो ये इस तरीके से अंकुरित हो गई है। अंकुरित होने से ये सलाद के गुण इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और आप वैसे भी एक दिन भिगोकर काम में ले सकते हैं, लेकिन अंकुरित करने से इसके गुण कई गुना बढ़ जाते हैं। तो मैंने इसे अंकुरित कर लिया है। अंकुरित करने के बाद क्या करना है कि इसे कुकर में डालकर लगभग एक सीटी आने तक इसे पकाना है। इसको ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमने रात भर के लिए इसे भिगो के रखा था। तो ये एक सीटी में ही देखिए कैसे सॉफ्ट हो गए हैं। अब इनका पानी निकाल कर आगे का प्रोसीजर तैयार करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले कर लेते हैं मसाला तैयार। मसाला तैयार करने के लिए हमने ली है एक कटोरी, उसमें डाला है आधा चम्मच आधा चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्च का और एक चम्मच लिया है धनिया पाउडर का और थोड़ी सी मात्रा में ली है हल्दी, जिससे कि हमारे चनों में अच्छा कलर आ जाए। फिर इसमें गुनगुना पानी लेके और डाल, थोड़ा सा डालना है और इसे मिलाना है। गुनगुने पानी से क्या होगा कि हमारे मसाले फूल जाएँगे। इसे पेस्ट के रूप में बना के रख लेना है। फ्राई पैन गैस पे चढ़ाना है। इसमें थोड़ा सा तेल डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। जब तेल गर्म हो जाए तो एक चम्मच इसमें जीरा डालना है और वो जब पक जाए तो उसमें क्या करना है कि दो हरी मिर्च मैंने काट के रखी हुई थी वो डाल दी है। तो मिर्च हमारी थोड़ी पक जाएँगी। जब थोड़ा सा पक जाए तो उसके बाद क्या करना है, हमने जो पेस्ट बना के रखा था ना वो डालेंगे तो वो उसको भी थोड़ा सा पकाएँगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है। और उसके बाद हमारे काले चने हैं वो डाल देने हैं। तो मसालों को ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि ये सूखे मसाले हैं तो जलने का डर है, इसीलिए हमने इसमें पानी डाला था। तो थोड़ा सा पकने के बाद हमारे काले चने इसमें डाल देने हैं और इसको अच्छे से मिलाना है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। इसके बाद मसालों में अच्छी तरीके से चनों को मिलाना है जिससे कि सारा मसाला हमारे चनों पे कोट हो जाए। और उसके बाद चनों को निकाल लेना है क्योंकि चने हमारे पहले से ही पकाए हुए हैं, सिर्फ मसाला मिलाना है।
और उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। जब चने हमारे ठंडे हो जाएंगे ना, उसके बाद इसमें कुछ सलाद मिलाएंगे, क्योंकि ये हाई प्रोटीन सलाद है। तो इसके लिए मैंने एक बड़ी प्याज है जिसे थोड़ा मोटा ही काट के रख लिया था और एक खीरा लिया है उसे भी अच्छे से काट लिया है और एक टमाटर उसे भी थोड़ा मोटा काट लिया है, इसे अच्छे इसमें मिला देंगे। और एक आलू जिसे मैंने उबाल के रख लिया था वो भी डाल देंगे, जिससे हमारा, हमारी सलाद का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। तो ये हाई प्रोटीन सलाद बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसमें कुछ टेस्ट बढ़ाने के लिए क्या करना है कि इसमें नमक हमने पहले नहीं डाला था तो वो नमक भी एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। और इसमें कुछ सेंधा नमक भी अगर टेस्ट के अनुसार चाहिए तो वो भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद क्या करना है कि एक नींबू लिया है, उसका रस भी इसमें अच्छी तरीके से निचोड़ दिया है और इसे अच्छे से मिला लेना है, जिससे हमारी सलाद का टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा और ये हाई प्रोटीन सलाद बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगी। ये देखिए कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। जो बाहर मार्केट में सलाद मिलती है उसमें शुद्धता की कोई गारंटी नहीं होती, लेकिन हमने घर पे बनाई है, ये प्योर शुद्ध है और हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें हमने जो भी सामान डाला है ना वो बिल्कुल साफ सफाई से डाला है और वो हेल्दी भी है। और नींबू के अपने गुण हैं, खीरे के अपने गुण हैं। तो ये हेल्दी सी सलाद हमारी बनकर तैयार हो गई है। उम्मीद है आपको ये सलाद की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना फीडबैक देते रहिए।